इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। डायरिया के इलाज में Carebact Capsule का इस्तेमाल किया जाता है। ये दवा एक प्रोबायोटिक है जो आंत में अच्छे बैक्टीरिया के संतुलन को बहाल करके काम करती है, जो एंटीबायोटिक दवाओं के उपयोग के बाद या आंतों में संक्रमण के कारण परेशान हो सकते हैं। ये पाचन तंत्र की स्थिति को प्रबंधित करने में भी मदद कर सकता है, जिससे हमारे शरीर में स्वाभाविक रूप से मौजूद लाभकारी बैक्टीरिया का नुकसान होता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये फायदेमंद बैक्टीरिया को बहाल करने में मदद करता है, पाचन में सुधार करता है और समग्र स्वास्थ्य को बढ़ाता है। दो, ये बार बार होने वाले दस्त से राहत देता है और उन्हें वापस आने से रोककर आपको स्वस्थ रहने में भी मदद करता है। तीन, ये संक्रमण पैदा करने वाले बैक्टीरिया के विकास को रोक सकता है और संक्रमण को साफ करता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।